आज हम इस video में bmlt course के बारे में जानेंगे। bmlt course क्या है? अगर आप मेडिकल फील्ड में जाना चाहते हैं, paramedical कोर्सेज अगर आप करना चाहते हैं, तो उसमें सबसे पहले जो कैंडिडेट को जो course याद आता है या course के बारे में आप सभी जानते भी होंगे, सबसे पहला bmlt course, ये काफ़ी पॉपुलर है, सभी लोग लगभग जानते हैं, bmlt course का नाम तो सुना ही होगा। सो आज के इस video में हम bmlt course से जुड़ी हुई सारी इंफॉर्मेशन इस video में मैं आपको देने वाली हूँ, अगर आप bmlt course करना चाहते हैं। ओके, हम इस video में डिस्कस करेंगे कि bmlt course का ड्यूरेशन क्या होता है, bmlt course है क्या, फुल फॉर्म क्या होता है bmlt का, फीस कितनी पे करनी होती है, आपको पढ़ना क्या होता है, रिक्रूटिंग जो कंपनीज हैं यानी आप जॉब कहाँ पर ले सकते हैं, सैलरी आप कितनी ले सकते हैं स्टार्टिंग में, ये सारे इंफॉर्मेशन आपको इस video में मैं देने वाली हूँ bmlt course से रिलेटेड। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं video को एंड तक देखिएगा और video अगर आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल रहता है, video को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं आस्था, वेलकम करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. तो सबसे पहले हम जानेंगे कि bmlt का फुल फॉर्म क्या होता है। bmlt का फुल फॉर्म होता है bachelor in medical laboratory technology. इसको मेडिकल टेक्नीशियन course भी कहते हैं और ये जो course है ये paramedical course है। इसमें आप लैब एंड डायग्नोस्टिक सेंटर से जुड़ी हुई जानकारी आप जानते हैं अगर आप bmlt course करते हैं। bmlt है क्या? तो अभी हमने देखा bmlt का full form bachelor in medical laboratory technology. So ये एक बैचलर डिग्री course है, डिप्लोमा ये नहीं है। इसमें डिप्लोमा course भी होता है टेक्नीशियन में, मेडिकल टेक्नीशियन में, लेकिन bmlt एक बैचलर डिग्री course है। अगर आप ये course कंप्लीट करते हैं तो आपको बाद में आफ्टर थ्री ईयर, क्योंकि इसका जो ड्यूरेशन है वो थ्री ईयर का रहता है, तीन साल में आपका ये course कंप्लीट होने पर आपको इसमें डिग्री मिलती है। अंडर ग्रेजुएट course है, इसमें आपका सिक्स मंथ का इंटर्नशिप भी रहता है। ओके, सो bmlt course में ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। काफ़ी जो paramedical कोर्सेज, बहुत से paramedical कोर्सेज हैं, लेकिन bmlt जो paramedical course है इसको ज़्यादातर कैंडिडेट करना पसंद करते हैं। ये course किए हुए जो कैंडिडेट हैं वो डायग्नोसिस का प्रैक्टिकल और टेक्निकल नॉलेज होता है एंड ये बायोकेमिकल लेबोरेटरी प्रभावी तरीके से चला सकते हैं। जो लेबोरेटरीज होती हैं उनमें आप जॉब ले सकते हैं या अपना आप लेबोरेटरी खोल सकते हैं, लैब खोल सकते हैं। अब अगर आप ये course करना चाहते हैं तो इसके लिए आपकी इसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए? तो bmlt course एक बैचलर course है, paramedical course है। सो आप ये आफ्टर 12th कर सकते हैं। अंडर ग्रेजुएट course है तो 12th के बाद आप कर सकते हैं। 12th आपका साइंस स्ट्रीम से होना चाहिए, तब आप bmlt course कर सकते हैं। अब इसका परसेंटेज किसी किसी कॉलेज में मिनिमम सिक्सटी परसेंट रिक्वायर्ड रहती है 12th में एंड किसी किसी में sixty percent, fifty five to sixty percent, ये कॉलेज पर डिपेंड करेगा। फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट अगर आपकी 12th में है तो आप bmlt course कर सकते हैं।
अब इसमें एडमिशन की बात करेंगे तो कुछ कॉलेजेस हैं जो अपने लेवल पर ही एंट्रेंस एग्ज़ाम लेते हैं, कुछ कॉलेजेस हैं जो आपको डायरेक्ट ट्वेल्थ के परसेंटेज के बेस पर भी आपको एडमिशन दे देते हैं। एज क्राइटेरिया 17 ईयर मिनिमम आपकी होनी चाहिए, क्योंकि आफ्टर ट्वेल्थ आप ये course करते हैं तो कम से कम 17 साल अगर आपकी उम्र है आप ये course कर सकते हैं। bmlt course करने के बाद अगर हम देखें इसकी जॉब प्रोफाइल तो medical technician, lab technician, system analyst, school teacher, research and development, lab manager, lab supervisor, educational consultant, health care administrator, ये जॉब आप ले सकते हैं। और ये जो जॉब है अब bmlt के लिए गवर्नमेंट एंड प्राइवेट दोनों ही सेक्टर में वैकेंसीज आती हैं। लेबोरेटरी में जॉब ले सकते हैं, hospital, diagnostic centre, nursing homes, research and development, blood bank, यहाँ पर आप जॉब ले सकते हैं। सो प्राइवेट में भी आप ज्वाइन कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो अपना खुद का लैब खोल सकते हैं, या आप चाहें तो आप इसमें गवर्नमेंट जब भी वैकेंसीज आए तो उसमें भी आप आवेदन कर सकते हैं।
फीस अगर हम देखें लगभग तो इसमें जो।
फिफ्टी थाउजेंड, पचास हज़ार से स्टार्टिंग आपकी हो सकती है। ये कॉलेज पर ये भी डिपेंड करेगा, लेकिन हम एक एवरेज लेकर चल रहे हैं, पचास से साठ हज़ार एक एवरेज हम यहाँ पर देखें। प्राइवेट कॉलेज में, भोपाल में जो प्राइवेट कॉलेज है वहाँ पर अगर हम देखें तो साठ हज़ार बासठ हज़ार में आपका ये course होता है। सो, ये डिपेंड करेगा आप किस कॉलेज से कर रहे हैं। अगर गवर्नमेंट से करते हैं तो आपकी बहुत कम फीस लगेगी यहाँ पर। सो bmlt course एक paramedical course है, काफ़ी अच्छा course है। अगर आप paramedical फील्ड में जाना चाहते हैं, डिग्री अगर आप लेना चाहते हैं बैचलर डिग्री, तो bmlt आप कर सकते हैं। bmlt के लिए हमारे जो सिटी है, सिटी में भी काफ़ी लैब रहती है, आप वहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं या अपना खुद का, जैसा कि मैंने आपको बताया है। और गवर्नमेंट में भी bmlt के लिए वैकेंसीज रिलीज़ होती हैं। आशा करते हुए ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल रहा हो तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.